नमस्कार दोस्तों कोई डारी चैनल में आप स्वागत है दोस्तों पहले मेरा चैनल को सब्सकाइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइब कीजिए और शेयर भी कीजिए और देखते रहिए आज का एक खास वीडियो नमस्कार दोस्तों मैंने आभी आप लोगों को 10 पैसा अलूमुनियम बोंज वाला सिख्के की बारे में बताएगा दोस्तों 1968 से लेकर 1971 तक ये सिख्के मर्केट में आया था दोस्तों ये पितल का सिख्के का आ जाता है लेकिन ये अलूमुनियम बोंज वाला सिख्के है की वेट है 4.25 ग्राम 23 मिलीबिटर सर्कुलर नहीं कौई यह सर्कुलर कौई नहीं है यह स्कालोप कौई है यह किनारा है इसका अब लोग देख सकते हैं आठ इसका जो किनारा है यह वाला यह सिक्के तो दोस्तो पहले यह सिक्के मार्केट में आया था 1968 में 68 वाला सिक्के मेरा पास नहीं है मैं 69 वाला सिक्के अभी दिखा रहा हूं तो दोस्तो इंडिया का तीनों मिंट से यह 10 पाइसा वाला अलूमुनियम ब्रॉंज का यह सिक्के रिलीज हुआ था बुंबे, कैलकाटा और हाइदाबाद मिंट मैंने इसका प्राइज डिटेल में आप लोगों को बताएगा तो दोस्तो यह जो सिक्के है अलूमुनियम ब्रॉंज वाला यह 10 पाइसा सिक्के 1968 में पहले मार्केट में आया था उसका बाद 1971 तर यह सिक्के मार्केट में RBI ने रिलीज किया था उसका बाद बंद हो गिया तो दोस्तो प्राइज बाताने के पहले एक बात आप लोगों को बता दू आप लोग आभी भी कॉमेंट जोक्स में फोन नमबर डालता है तो दोस्तों अगर आप लोगों को पैसा ज़्यादा है आप लोग चीट होने को मांगता है तो आप लोग चीट होईए और comment box में अपना phone number डालिए इसमें मेरे को कुछ कहना का नहीं है क्योंकि बहुत सारे आद्मी लोग market में उतर गया यह phone number लेके आप लोगों साथ contact करके कोई भी खरी देगा नहीं एक दम सिधा सिद्या बोल दिया आप लोगों का पैसा ज्यादा है तो phone number डालिए तो दोस्तों मैंने coinage किताब में जो प्राइज दिया है एल्मुनियम बूज वाला शिक्के की वो प्राइज मैंने आप लोगों को बाताएगा दोस्तों 1968 से लेकर 1971 तक जो सिख्के है उसका प्राइज 1970 वाला थोड़ा अलाग है वो मैं बताएगा लेकिन जितना प्राइज है 1969 का बूंबे, कैलकाटा, हाइदाबाद तिनो मुन का प्राइज एक ही है 10 रुपिया से लेके 25 रुपिया तर एक सिख्के की कीमात हो सकता है coinage में किताब में जो प्राइज दिया है मैंने बताया तो दोस्तों coin का quality एकदम अच्छा होना चाहिए एक जाम good condition होना चाहिए जेम पी इवन सिख्वाइन होना चाहिए तब एक प्राइज मिल सकता है लेकिन डिला लोग आपको एतना पैसा देके खरीदेगाने क्योंकि ओलोग भी एक सिख्के खरीद के नापा उटाएगा इसलिए 1968 बाला सिख्के की किमात बता दिया और 1969 का जो प्राइज है मैंने वो भी बताने बाला हूँ मुंबे, कैलकाटा, हाइदाबाद मिल में ये सिख्के मिन्टेज हुआ था तो दोस्तो 1969 बाला सिख्के की किमात 10 रुपिया से लेके 25 रुपिया तक हो सकता है उसके बाद 1970 का प्राइज मैं बताने बाला हूँ दोस्तो 1970 का सिख्के से दोनों मिन्ट से मिन्टेज हुआ था कैलकाटा और मुंबे कैलकाटा सिख्के मेरा हाथ में है अब लोग देखता है 1970 बाला सिख्के अब लोग देख रहा है तो दोस्तो मुंबे मिन्ट का जो सिख्के है उसका प्राइज है 10 रूपिया से लेके 25 रूपिया लेकिन कलकाटा बाला जो 1970 बाला शिक्के मेरा हाथ में जो शिक्के है ये शिक्के दोस्तो 15 रूपिया से लेके 20 रूपिया तक एक शिक्के मार्केट में स्वेल हो सकता है क्योंकि जेम इवेंची कोईन होने से ए प्राइक जरूर आप लोगों को मिलेगा लेकिन डिला लोगों से येदना दाम में नहीं खरिदेगा थोड़ा बहुत कम दाम में खरिदके उलोग भी नाफा उटाएगा इस किसी से शिक्के खरिदता नहीं हूँ मैं ये सिदा बात बता दिया और दोस्तों 1971 बाला जो शिक्के उसका प्राइज है वो सिंगल मिंटेज हुआ था से बंबे मिंटेज हुआ था 1971 बाला शिक्के उसका प्राइज भी 10 रूपिया से लेके 25 रूपिया तक हो सकता अगर JMUCC के होगा तो तब आप लोगों को ये प्राइज मिलेगा